हेलो स्टूडेंट, कैसे हैं आप सब? एक बार पुनः shivcoachingclasses पर स्वागत है। उम्मीद करता हूं आप सब अच्छे होंगे, मस्त होंगे, बेहतर होंगे। और क्लास 11th chemistry में आज का हमारा टॉपिक है हाइजेनबर्ग के अनिश्चितता का सिद्धांत। काफी इंपॉर्टेंट है, किसी भी बोर्ड से हो आप, किसी भी अदर स्टेट से हो, एमपी बोर्ड, सीजी, राजस्थान, झारखंड, जहां से भी हो, लेकिन ये काफी इंपॉर्टेंट है। ऐसे बच्चे जो 11th क्लास में है और हाइजेनबर्ग के अनिश्चितता का सिद्धांत उनको नहीं पता, तो आज समझ में आएगा। तो चलिए शुरू करते हैं। पहली बार आए तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन प्रेस कर लें। यदि आपको हैंड रिटन नोट्स चाहिए हो तो हंड्रेड रुपए चार्ज है वन सब्जेक्ट का। छियानवे पचासी उनतीस इक्यानवे उनचास इस नंबर पर आप कंटेक्ट करके नोट्स ले सकते हैं। छियानवे पचासी उनतीस इक्यानवे उनचास। जिस प्रकार से आपको कोर्स कराया जाता है इसी प्रकार से सेम लेक्चर आपको मिलेगा। बच्चा लोग तो देर किस बात की, जाइए एनरोल कीजिए और ले लीजिए, कंटेक्ट कर लीजिए व्हाट्सएप पे। चलिए शुरू करते हैं हाइजेनबर्ग का अनिश्चितता का सिद्धांत जो भी उन्होंने बताया। देखिए, हम जानते हैं कि किसी भी परमाणु में इलेक्ट्रॉन, प्रोटॉन और न्यूट्रॉन होते हैं, ये सबको पता है। सर ये छोटी मोटी बात आप क्यों बता रहे हो? अरे भाई साहब नाभिक है, नाभिक में प्लस चार्ज होता है, मतलब प्रोटॉन के कारण। नाभिक के चारों ओर जो है वृत्ताकार पथ पाए जाते हैं जहां इलेक्ट्रॉन चक्कर लगाते हैं। क्या करते हैं? इलेक्ट्रॉन चक्कर लगाते हैं। अब आपसे मैं कहूं क्या किसी ने देखा है? नहीं, ये एक काल्पनिक मात्र है, ठीक है, काल्पनिक, और तब से अभी भी ये चल रहा। कोई देख कर यदि बता दे तब ये बोरबरी का सिद्धांत फेल हो जाएगा, तब फिर हम दूसरा सिद्धांत पढ़ेंगे। लेकिन बोरबरी के सिद्धांत के आधार पर हाइजेनबर्ग ने भी बता दिया, फिर आप बाहू ने भी बता दिया, हुंड ने भी बता दिया, पाउली का अपवर्जन भी नियम आ गया, इसी आधार पर चल रहा तो चल रहा है। यदि कोई व्यक्ति कह दे कि नहीं नहीं ये नाभिक में वृत्ताकार पथ नहीं है, तो डमरू नुमा होता है, ये तो भैया परवलयाकार होता है, ये तो एक वृत्ताकार होता है, मतलब दूसरा आकृति दे दे, वृत्ताकार तो इन्होंने खुद बताया था। तो नाभिक के चारों वृत्ताकार पथ जहां इलेक्ट्रॉन चक्कर लगाते हैं। अब इलेक्ट्रॉन चक्कर लगा रहे होते हैं, इलेक्ट्रॉन गति कर रहे होते हैं, जैसे यहां पर एक इलेक्ट्रॉन है, चल रहा है, चक्कर लगा रहा है, गति कर रहा है इसके चारों ओर। तो हाइजेनबर्ग साहब आए कि भाई साहब उन्होंने कहा कि जो मतलब इलेक्ट्रॉन जो है वो कण प्रकृति और तरंग प्रकृति के रूप में पाया जाता है। या तो एक सूक्ष्म कण हो गया और जब ये कण के रूप में आगे चलता जाएगा, चलता जाएगा, चलता जाएगा तो एक तरंग नुमा क्या बना लेगा, संरचना बना लेगा, ज्यामिति का निर्माण कर लेगा। इसलिए कहा गया जो इलेक्ट्रॉन के हैं भाई साहब, ये जो प्रकृति है दो प्रकार होता है इलेक्ट्रॉन में, एक तो कण प्रकृति और तरंग प्रकृति। अब जब कण प्रकृति और तरंग प्रकृति है तो इसका कहीं ना कहीं अपने कक्षा में कुछ ना कुछ एक स्थित होगा। क्या होगा? स्थित होगा, यानी एक स्थित होगा। और दूसरा इसमें वेग में परिवर्तन होगा, मतलब यहां पे कुछ ना कुछ संवेग भी होगा, संवेग होगा। यह किसने कहा भाई साहब? हाइजेनबर्ग ने बताया। अब देखो जरा, यदि हम कह दें कि इलेक्ट्रॉन के वेग में हमेशा परिवर्तन होता है, बिल्कुल सही है। इलेक्ट्रॉन भले ही चाल में समान हो लेकिन वेग में उसके परिवर्तन होगा। इसका कारण क्या है? किस प्रकार से आप पुष्टि कर सकते हो कि इलेक्ट्रॉन के वेग में परिवर्तन होता है? और जब इलेक्ट्रॉन के वेग में परिवर्तन होता है तभी तो वहां पे संवेग होता है। तो बच्चा लोग, मैं एक चीज कहना चाहूंगा, जैसे मान लीजिए वृत्ताकार पथ है, क्या है? वृत्ताकार पथ है।
अब इलेक्ट्रॉन इस वृत्ताकार पथ पर क्या करता है, चक्कर लगाता है और वेग में एक निश्चित डायरेक्शन चाहिए होता है। जैसे इलेक्ट्रॉन यहां से चलना शुरू किया तो इसका वेग यहां पर है, यहां पे आया इसका वेग इधर हो गया, यहां पर आया इसका वेग बदल गया, फिर ऐसे यहां पर है तो इसका वेग इधर है, यहां पर है तो इसका वेग इधर है। मतलब कहने का मतलब इसका दिशा है ना, ये डायरेक्शन है, क्या है, डायरेक्शन है, डायरेक्शन है, दिशा बता रहा है। तो भाई साहब हर बिंदु पर जो, अ, वेग होगा, इलेक्ट्रॉन के कण का वेग होगा, उसकी जो दिशा है अलग-अलग हो जाएगी। यानी इलेक्ट्रॉन की जो स्थिति अलग-अलग हो रही है तो फिर उसकी वेग में परिवर्तन हो रही है। कारण यह है कि हर बिंदु पर उसका डायरेक्शन अलग-अलग हो-, होगा, क्योंकि हम वहां से स्पर्श रेखा खींच देंगे तो वेग में परिवर्तन हो जाएगा। कहने का मतलब उसकी दिशा में परिवर्तन होगी इसके कारण। यानी जब इलेक्ट्रॉन वृत्ताकार पथ पर चक्कर लगाता है तो उसके वेग में परिवर्तन होगा, यह डन है, समझ गए। इसका मेन कारण है कि किसी भी बिंदु पर हम देखें तो हर बिंदु पर दिशा उसकी अलग हो जाएगी। और वेग का डिफिनेशन क्या है, फिजिक्स में आपने पढ़ा, वेग में एक निश्चित परिमाण भी होता है और एक निश्चित दिशा भी होती है। दो में से कोई एक नहीं है तो फिर वेग में परिवर्तन हो रहा है, समझ रहे हो। तो दिशा फिक्स होना चाहिए, दिशा हर जगह बदल जा रहा है तो इसलिए वेग में परिवर्तन हो रहा है। क्लियर है। इस चीज को भाई साहब हाइजन ने बताया कि हम यदि कोई इलेक्ट्रॉन चक्कर लगा रहा है अपने पथ पर, तब उसका हम यदि कहें कि कोई भी, अब इलेक्ट्रॉन की जगह सूक्ष्म कण भी ले सकते, ले सकते हो ना, कि भाई सूक्ष्म कण है अपने नाभिक के चार वृत्ताकार पथ पर चक्कर लगाता है, तो उस कण की या तो हम स्थिति निकाल लें या तो संवेग निकाल लें, दोनों एक साथ हम नहीं निकाल सकते, दोनों संभव ही नहीं है। क्योंकि जैसे हम स्थिति का पता करने लग गए वो गति, गति करके आगे चला गया, वेग में परिवर्तन हो गया। जैसे कोई बस जा रहा होता है, उसकी स्थिति का पता लगाने लग गए, तो जब हम उसकी स्थिति का पता लगाएंगे तब तक में कहीं उसका वेग बदल जाएगा और वो बस कहीं और चला जाएगा। इसी प्रकार से इलेक्ट्रॉन अपने कक्षा में चारों ओर वृत्ताकार पथ पर चक्कर लगा रहे हैं, उसकी स्थिति का पता करने लग गए और जब स्थिति का पता किए तब तक में उसका संवेग बदल गया, क्योंकि उसके वेग में परिवर्तन हो गया। कहीं ना कहीं उसका वेग, कहीं ना कहीं वो अपने स्थिति से क्या हो गया, आगे चला गया, जिसके कारण उसका वेग क्या हो गया, बदल गया। इस कारण से हाइजेनबर्ग साहब आए, बोले भाई साहब कण, अ, जो कण है, वो जो सूक्ष्म कण है, उसके यदि हम स्थित और संवेग की बात करें तो दोनों का एक साथ सही सही निर्धारण असंभव है, नहीं कर सकते। अब बोलो कि सर ये तो हम भी बता सकते थे, तो आप पहले भी बता देते तो आप ही वैज्ञानिक के नाम से जाने जाते। मान लो आपका नाम है नीलम, तो फिर कहते हैं डॉक्टर नीलम जी, समझ रहे हो, यानी भौतिकविद नीलम जी, है ना, रसायनज्ञ नीलम जी, कुछ भी नाम हो सकता है भाई साहब, देवेंद्र जी नाम हो जाए, जरूरी नहीं कि किसी के नाम नीलम हो गया। सर मेरे को तो आप कह दिए, मेरे को बड़ा बुरा लगा, कोई दिक्कत नहीं। अरे भाई साहब समझो, एक सपोज that मैं कह रहा हूं कि किसने बताया, हाइजेनबर्ग ने। अनिश्चितता मतलब निश्चित नहीं है किसी भी कण का स्थित और संवेग। इसके लिए उन्होंने एक छोटा सा नियम दिया कि यदि स्थित आपका x हो, संवेग आपका p हो, तो परिवर्तन के लिए हम डेल x का यूज करते हैं। सूक्ष्म सूक्ष्म की बात कर रहे हैं, सूक्ष्म स्थिति की बात कर रहे हैं, स्थिति में परिवर्तन भाई x2 two minus x one इसी तरीके से संवेग हर एक बिंदु पर इलेक्ट्रॉन का वेग बदल रहा है, क्योंकि इलेक्ट्रॉन चारों ओर वृत्ताकार पथ पर चक्कर लगाता है और हर बिंदु पर उसकी दिशा अलग होती है। तो जब दिशा ही अलग हो रही तो वेग में परिवर्तन तो होगा ना बच्चा लोग, समझने की कोशिश करो, क्योंकि वेग में होना चाहिए दिशा भी और परिमाण भी। तो परिमाण भले समान है लेकिन दिशा बदल रहा है, दिशा बदलने के कारण कौन, दिशा बदलने के कारण संवेग में परिवर्तन हो रहा है। उन्होंने बताया कि भाई जो डेल एक्स और डेल पी का मान है, डेल एक्स और डेल पी का मान है h upon four pi या एच अपान फोर पाई से या तो बड़ा होगा या तो बराबर होगा, छोटा तो कभी हो ही नहीं सकता। किसने कह दिया भाई? हाइजेनबर्ग ने बता दिया। जबकि यहां पर बताया भी कि डेल एक्स क्या है, स्थित में अनिश्चितता, निश्चित नहीं है। डेल पी क्या है, डेल पी क्या है, संवेग में अनिश्चितता। एच क्या है, प्लांक नियतांक। और भाई पाई का मान तो सबको पता है तीन दशमलव एक चार आप लिख सकते हो। अब संवेग बराबर होता है द्रव्यमान गुणे वेग। द्रव्यमान में परिवर्तन नहीं होगा, इलेक्ट्रॉन का द्रव्यमान निश्चित है। जैसे मैं यहां पर कह दूं थोड़ा सा शॉर्टकट में कि यदि मैं कह दूं डेल पी है बच्चा लोग, पी बराबर होता है एम भी, क्या होता है एम भी होता है, तो एम को मैं बाहर ले लूंगा और डेल भी हो जाएगा। ऐसा क्यों लिख दिया? क्योंकि भाई जो इलेक्ट्रॉन का द्रव्यमान है वो कहीं भी रहेगा, उसका मास उतना ही रहेगा, फिक्स रहेगा। मिलिकन ने अपने तेल बूंद के प्रयोग से इलेक्ट्रॉन आवेश की मात्रा, द्रव्यमान की गणना थॉमसन ने किया। भाई साहब दुनिया भर का हिस्ट्री है, आप सबको पता होगा, शायद आप पढ़े होंगे। तो एम इंटू डेल we का मतलब संवेग बराबर द्रव्यमान गुणे वेग हो गया। इनका जो मान है वो एच अपान फोर पाई एस से या तो बड़ा होगा या तो बराबर होगा, छोटा तो नहीं हो सकता। सिंपल है, जहां एच क्या है, प्लांक नियतांक है। ओके चलिए ये चीज तो क्लियर हो गया। अब मैं यदि इससे कहूं कि भाई साहब इन दोनों में रिलेशन निकालो, इन दोनों में, तो यदि ये गुणा में इधर जाएगा तो आपका भाग में हो जाएगा, यानी इसको मैं यदि इधर कर दूं तो एच अपान फोर पाई है ना, वन अपान डेल पी कर दूं और इस पूरे को नियतांक मान लूं तो आप कहोगे नियतांक हटता है तो समानुपाती लग जाता है। तो ये लो बच्चा लोग, ऐसा भी हम कर सकते हैं। यानी जो आपका स्थित है और जो संवेग में परिवर्तन है एक दूसरे के व्युत्क्रमानुपाती हैं, एक दूसरे से उल्टे हैं भाई साहब, तब इनका साथ साथ कैसे निर्धारण कर सकते हैं। दो मान लीजिए दोस्त हैं, एक पूर्व दिशा पे चल रहा है, एक पश्चिम दिशा पे चल रहा है, उनकी सोच मिली नहीं रहे तो फिर दोस्ती कहां तक टिकेगी? दोस्ती तो अल्प समय के लिए होगी। मियां बीबी के लिए डेली लड़ाई हो रही है तो फिर कैसे चलेगा भाई साहब? एक का रास्ता कुछ और है, दूसरे का रास्ता कुछ और है। तो कहने का मतलब भाई एक दूसरे के इनवर्स प्रोपोर्शनल है, व्युत्क्रम है, मतलब एक दूसरे एक दूसरे के साथ मान दोनों के दोनों निकालना कठिन हो जाता है। समझ में आया बच्चा लोग? एग्जाम में कितना लिखना, कैसे लिखना, संपूर्ण चीजें मैं बताने की कोशिश करता हूं आपको। यहां पर बता भी दिया गया कि चिन्ह का अर्थ है कि डेल एक्स डेल पी का प्रतिफल जो मान है एच अपान फोर पाई से अधिक अथवा बराबर होगा। अब इन दोनों में से मैंने निष्कर्ष भी निकाल दिया कि डेल एक्स जो है डेल पी के व्युत्क्रम है, एक दूसरे के व्युत्क्रम है। अब इसमें यदि हम कंडीशन लगा दें कि यदि डेल पी का मान अत्यंत कम हो या डेल एक्स का मान अत्यंत कम हो, देखिए या आप ऐसा भी तो कर सकते हो ना सर कि डेल पी जो है ये इसके नहीं हो सकता है, हो सकता है, ऐसा भी हो सकता है, दोनों में एक दूसरे के इनवर्स है इसलिए व्युत्क्रमानुपाती है, तो दोनों एक दूसरे के व्युत्क्रम हो सकते हैं। तो यदि हम कहते हैं डेल एक्स का मान अत्यंत कम है, है ना, इसका अर्थ ये हुआ कि यदि हम इलेक्ट्रॉन के समान सूक्ष्म कण की स्थिति ठीक ठीक पता भी कर लें, यदि अत्यंत कम है तो भाई साहब यदि डेल एक्स का मान हम पता भी कर लें, डेल एक्स का मान पता कर लें अत्यंत कम है, तो यदि इसका मान कम होगा तो व्युत्क्रम है तो डेल पी का मान क्या हो जाएगा, बढ़ जाएगा। इसलिए हम फिर डेल पी का मान नहीं निकाल सकते। थोड़ा समझने की कोशिश करें कि व्युत्क्रम है, यानी व्युत्क्रम का मतलब उल्टा, यदि एक्स का मान कम आया तो डेल पी का मान ऑलरेडी बढ़ेगा, स्थिति हमने पता कर लिया, वेग में बदलाव आ गया, वेग बढ़ गया, संवेग में परिवर्तन हो गया। तो भाई साहब जब हम डेल एक्स की पता कर रहे थे तो डेल पी बाबूजी कहां गए, आगे निकल गए। बस का हम एक छोटा सा बिंदु लिए स्थित पता करने लग गए, कंडक्टर साहब नीचे उतर गए, तब तक मैं ड्राइवर साहब लेकर के बस कहीं और चले गए। समझने की कोशिश करो ना बच्चा लोग, एक बस स्टॉप आया, कंडक्टर साहब उतर गए, थोड़ी सी स्थिति देखने लगे, क्या ड्राइवर साहब क्या करिए बच्चा, सीधा स्टेयरिंग लगाए कुछ और आगे बढ़ गए। तो ऐसी स्थिति में स्थिति पता करने हम जुड़े थे और संवेग में वृद्धि हो जाए, एक दूसरे के व्युत्क्रम है ना, इनवर्स प्रोपोर्शनल है। कोशिश करो समझने की। दूसरा पॉइंट ऐसा भी तो हो सकता है कि डेल पी का मान कम हो जाए, अत्यंत कम हो। इस स्थिति में जब डेल पी का मान कम होगा, डेल पी का मान कम होगा तो डेल एक्स का मान बढ़ जाएगा। यानी हम यहां पर संवेग निर्धारण कर रहे हैं, हम ड्राइवर के साथ बैठकर उसके वेग में परिवर्तन नाप रहे हैं, माप रहे हैं, तो फिर नीचे जमीन का स्तर कौन मापेगा, दिक्कत होगी ना, तो फिर उसका निर्धारण नहीं कर सकते। यह चीज समझाने की कोशिश कर रहा हूं। और यदि बच्चा लोग यदि स्थित शून्य हो जाए, स्थित क्या हो जाए, शून्य हो जाए, तो जब हम एक बटा शून्य करेंगे तो अनंत हो जाता है, तो संवेग में अनंत हो जाएगा। क्यों? क्योंकि एक बटा शून्य किसी में शून्य का भाग देते हैं तो अनंत होता है। याद रखियो बच्चा लोग, एक बटा शून्य कर देंगे तो संवेग अनंत हो जाएगा। अब इसका लिखना आपको थोड़ा सा आना चाहिए। तो ये लो बच्चा लोग, मैं स्क्रीनशॉट लेने के लिए फुल आपको दे रहा हूं, स्क्रीनशॉट लो, बेहतर रूप से तैयारी करो यार। हमारे साथ जुड़े हो तो आपको कोई भी टॉपिक ऐसा नहीं लगेगा कि हम इसको कितना लिखें कितना नंबर मिलेगा, या कि हम नहीं लिखे तो कितना नंबर नहीं मिलेगा। हम बेहतर रूप से उतना ही लिखाएंगे जितना आपको एग्जाम में लिखना है। आप इसे बीएससी में भी पढ़ेंगे, इतना ही लिखना रहेगा, ज्यादा कछु नहीं लिखना है। तो आगे चलकर आप बीएससी करेंगे या किसी भी कोर्स को आप कर रहे हैं, यदि आगे या भाई साहब इससे ऑब्जेक्टिव भी बन सकते हैं। ऑब्जेक्टिव कैसे बनेंगे उसको हम आगे आगामी समय में आपको कराएंगे, तो चिंता करने की जरूरत नहीं है। वीडियो पसंद आए तो लाइक करना ना भूलिए, शेयर करें, सेशन को शेयर करते रहें। आप लोगों से यही उम्मीद रहती है। छोटा सा चैनल है अभी तो भाई साहब, आपका प्यार सपोर्ट रहेगा तो बेहतर हम करने की कोशिश करेंगे और आपको बेहतर कंटेंट देंगे। जय हिंद, वंदे मातरम।